Hello everyone, welcome to Super IAS by Testbook. I am Sonpriya and आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कि आखिर भारतीय इतिहास को प्रभावित कर देने वाले तीन महत्वपूर्ण युद्ध पानीपत में ही क्यों लड़े गए, पानीपत को क्यों इन बैटल्स के थिएटर के रूप में चुना गया जिसने पानीपत को रणभूमि का पर्याय बना दिया। अंदर जाने से पहले, इस टॉपिक को डेप्थ में देखने से पहले हम यहाँ पे एक बार पानीपत की लोकेशन को देख लेते हैं। ये है आपका हरियाणा का स्टेट और यहाँ पे हरियाणा के अंदर ही दिल्ली के बिल्कुल नॉर्थ में आपका पानीपत जो सिटी है वो लोकेटेड है। ये आपका दिल्ली है और दिल्ली के नॉर्थ में ये जो आपका ग्रीन शेडेड पोर्शन है, this is Panipat. आपको पता है दिल्ली जो है वो कई पॉलिटिकल डायनेस्टीज की कैपिटल रही। दिल्ली सल्तनत जो है उसकी भी दिल्ली जो है वो राजधानी थी। हम डिटेल में जाने कि आखिर पानीपत को ही इन बैटल्स का लोकेशन क्यों चुना गया, उससे पहले एक बार ब्रीफ में हम इन तीनों बैटल्स के बारे में देख लेते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 इतिहास में बहुत मायने रखता है, स्पेशली भारतीय इतिहास में, क्योंकि जहां इसने दिल्ली सल्तनत के लास्ट डायनेस्टी जो लोधी डायनेस्टी है उसकी समाप्ति की, वहीं पे मुगल साम्राज्य, मुगल एम्पायर जो है उसके पैर इसी जंग से भारत में जमे। तो बच्चों, फर्स्ट बैटल ऑफ जो पानीपत है वो आपके मुगल सम्राट, मुगल किंग बाबर और दिल्ली सल्तनत की लोधी डायनेस्टी के लास्ट रूलर इब्राहिम लोधी के बीच लड़ा गया। इब्राहिम लोधी, जैसे मैंने आपको बताया, ये युद्ध हार गए। बाबर जो है वो सक्सेसफुल रहे और उन्होंने भारत में मुगल साम्राज्य की नींव या फाउंडेशन रखी। दूसरा, पानीपत का दूसरा युद्ध 1556 में Mughal king Akbar, the great Akbar और हिंदू किंग हेमू विक्रमादित्य जो हैं उनके बीच में लड़ा गया। मान लीजिए कि ये जो दूसरा युद्ध है वो अकबर ने एक बार फिर से इस युद्ध के थ्रू मुगल साम्राज्य जो है उसको पुनर्स्थापित किया था, क्योंकि हेमू विक्रमादित्य ने मुगल साम्राज्य के एक बड़े हिस्से पे अपना कंट्रोल जमा लिया था। पानीपत का तीसरा युद्ध 1761 में लड़ा गया और इसके अंदर अहमद शाह अब्दाली जो दुरानी डायनेस्टी से आता था वो, और आपके मराठास जो हैं वो इंडियन मुगल सम्राट की तरफ से लड़ रहे थे।
इसके अंदर आपके मराठास जो हैं वो पराजित रहे और अहमद शाह अब्दाली जो हैं वो सक्सेसफुल रहा। इसने मराठा साम्राज्य की जो नींव रखने की मराठास की इच्छा थी, एक बार के लिए उसकी नींव को हिला के झकझोर दिया। ये तो हुआ इन बैटल्स का संक्षेप में एक वर्णन। बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आखिर पानीपत को ही इस बैटलफील्ड के रूप में क्यों चुना गया। लोकेशन देखते हैं। पानीपत जो है, मैंने आपको कहा दिल्ली के नॉर्थ में है एंड हमारे यहाँ पे एंशिएंट टाइम से जो अटैकर्स आते रहे वो आपके नॉर्थ वेस्ट खैबर पास से इन जनरल आते थे। खैबर पास मानो उत्तर भारत में भारत के लिए एक दरवाजा था। यही रीजन था कि जो नॉर्थ वेस्ट से आपके अटैकर्स आते थे दिल्ली पे आक्रमण करने के लिए, वो पानीपत होते हुए गुजरते थे। अगर इन अटैकर्स को आपको दिल्ली के आउटर पे ही रोकना है ताकि राजधानी दिल्ली जो है उसको नुकसान सहन ना करना पड़े, तो पानीपत एक अच्छी लोकेशन साबित होता था। ये जो मैंने आपको फर्स्ट रीजन बताया पानीपत को एक बैटल फील्ड के रूप में चुनने के लिए, वो थी पानीपत की स्ट्रेटेजिक लोकेशन। दिल्ली के लिए मानो पानीपत एक शील्ड का काम कर रहा था। दूसरा, राजधानी दिल्ली के पास होने के कारण आप आराम से पानीपत में दिल्ली से जितना भी सामग्री चाहिए, सोल्जर्स चाहिए, आर्म्स एंड एम्यूनिशन चाहिए, वो सब आसानी से बहुत कम समय में उन दिनों पहुंचा सकते थे। तो सेकेंड रीजन आपका रहा लॉजिस्टिक्स की अवेलेबिलिटी। ज्योग्राफिकल रीजन अगर हम देखें तो ज्योग्राफिकल रीजन कुछ ऐसा था कि जहां पानीपत दिल्ली के समीप था, दिल्ली के आउटर पे था, वहीं पे पानीपत जो है वो आपके इंडो गैंजेटिक प्लेन्स जो हमारे यहाँ खुले मैदान है उसका हिस्सा है। यानी यहाँ पे आराम से युद्ध कई दिनों तक लड़ा जा सकता है और साथ ही में खाली मैदान होने के वजह से न केवल भारी संख्या में सेना इकट्ठी की जा सकती है, बल्कि एक दूसरे को धोखा देना थोड़ा सा टफ होता था। तो दोनों ही साइड्स के लिए, अटैकर्स के लिए भी और इंडियन रूलर्स के लिए भी एकदम सूटेबल लोकेशन थी। इसके अलावा कुछ पॉलिटिकल और इकोनॉमिक रीजंस भी थे। पॉलिटिकल, दिल्ली अक्सर आक्रमणकारियों का टारगेट होती थी क्योंकि यहाँ पे अटैक करके आप न केवल पॉलिटिकल रूलर को चैलेंज कर सकते थे, बल्कि आप सिविलियंस जो हैं उनको नुकसान पहुंचा के हाहाकार भी मचा सकते थे। अटैकर्स का दिल्ली हमेशा इसीलिए टारगेट रहती थी। इसीलिए दिल्ली दिल्ली तक अटैकर को ना पहुंचने देना भारतीय जो रूलर्स हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। इसीलिए पानीपत ज्यादा बेटर लोकेशन थी एज कंपेयर टू दिल्ली। इसके अलावा अगर हम पानीपत की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देखें तो भी वो बहुत महत्वपूर्ण था। हम उत्तरापथ की बात करते हैं। उत्तरापथ आपके नॉर्थ वेस्ट में तक्षशिला को आपके बंगाल के तामलुक या ताम्रलिप्ति से जोड़ता था और इसी पे पानीपत जो है वो इसके समीप लोकेटेड है। पानीपत उन दिनों भी इकोनॉमिकली काफी अच्छी डेवलप्ड सिटीज के रूप में था। पानीपत को आज भी सिटी ऑफ वीवर्स कहते हैं। तो पानीपत पे अटैक करके जो आक्रमणकारी हैं वो काफी लूट कर सामान ले जा सकते थे। सो बच्चों, इन सभी वजह से, है ना, इन सभी वजह से स्ट्रेटेजिक लोकेशन, आपकी ज्योग्राफिकल लोकेशन, आपकी लॉजिस्टिक्स की अवेलेबिलिटी को देखते हुए, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक रीजन से पानीपत जो है वो एक परफेक्ट लोकेशन था जिसके अंदर भारतीय इतिहास को प्रभावित कर देने वाले तीन महत्वपूर्ण बैटल्स लड़े गए और जिन्होंने आपके पानीपत को रणभूमि का पर्याय बना दिया। Thank you so much for watching the lecture. Hope आपको सब समझ आया होगा एंड अब आप ये क्वेश्चन फिर से नहीं पूछेंगे कि पानीपत को आखिर तीन बैटल्स की लोकेशन के रूप में क्यों चुना गया। Thank you so much.